जैसे जैसे बिहार में विधानसभा चुनाव नज़दीक आ रहे हैं, वैसे वैसे बिहार में BJP और आरजेडी के जो तेवर हैं वो दिखाई देने लगे हैं और दोनों में लगभग अगर सभी जगह की तकरीबन बात करें तो जंग भी जारी है। और इसी क्रम में हाल ही में घटना सीवान जिले की है, जहां पर BJP और आरजेडी के कार्यकर्ता हैं वो आमने सामने दिखाई दे रहे हैं, जो कि गोरियाकोठी विधानसभा क्षेत्र का मामला है। और इन्हीं सब मुद्दों पर हम बात करेंगे जो पूर्व सांसद प्रभुनाथ सिंह के प्रवक्ता हैं सुरेंद्र पांडे जी, इनसे हम बात करेंगे। सबसे पहले सर, आपका ATN LIVE में स्वागत है।
आपका भी बहुत बहुत स्वागत है कि इस बाढ़ पीड़ित इलाका में आप अपने एटीएम चैनल के माध्यम से बाढ़ पीड़ितों की समस्या को जानने के लिए आए, इसलिए मैं इसके लिए मैं पूर्व सांसद प्रभुनाथ सिंह के तरफ से आपका हार्दिक स्वागत करता हूं, अभिनंदन करता हूं।
सुरेंद्र जी, एक चीज़ आपसे जानना चाहेंगे कि जिस तरह से आप लोगों का जो इलाका है लकड़ी नबीगंज, इधर बाढ़ पीड़ित ज़्यादा ज़्यादा हो चुके हैं, बाढ़ ग्रसित इलाके हैं, और इसमें देखा जा रहा है कि BJP और आरजेडी आमने सामने दिखाई दे रही है। आप लोग बाढ़ पीड़ितों की मदद कम कर रहे हैं, राजनीति ज़्यादा हो रही है, चाहे वो कोई भी दल के नेता, आखिर ऐसा क्यों?
ये गलत बात है।
जी।
यहाँ का भाजपा का अस्तित्व यहाँ है ही नहीं।
अच्छा,
यहाँ जो है वह आरजेडी है और आरजेडी बाढ़ पीड़ितों के साथ है। यहाँ आरजेडी यहाँ आरजेडी कोई राजनीति नहीं कर रही है।
सामने सामने।
आरजेडी के टोटल कार्यकर्ता, आरजेडी टोटल परिवार बाढ़ पीड़ितों के सुख दुख में ईमानदारी के साथ है। भाजपा कहने के लिए है, इक्का दुक्का लोग जो भाजपा के हैं वो घूमकर राजद को और बाढ़ पीड़ित को बदनाम कर रहे हैं।
तो अभी हाल ही में जो घटना घटी है उसको क्या माना जाए? वो तो राजनीतिक एक लड़ाई कही जाएगी।
उस घटना को मैं आपके चैनल के माध्यम से कड़ी शब्द में निंदा करता हूं।
जी।
मैं आपके चैनल के माध्यम से स्थानीय सांसद जनार्दन सिंहवाल से यह जानना चाहता हूं कि नबीगंज प्रखंड में ग्यारह पंचायत है और ग्यारह पंचायत में बाढ़ आया है, ग्यारह पंचायत के लोग बाढ़ प्रभावित हैं, आखिर ग्राम पंचायत परौली को ही टारगेट क्यों किया गया?
आपको क्या लग रहा है क्यों किया गया?
राजनीति से प्रेरित होकर किया गया। वहाँ के जो मुखिया हैं अजीत कुमार सिंह और पप्पू सिंह, वह सामाजिक कार्यकर्ता हैं। उनके पिताजी राजबली सिंह सामाजिक कार्यकर्ता थे, सामाजिक न्याय के व्यक्ति थे, समानतों से वहाँ लड़ने का काम किए हैं। उनका परिवार दो दो बार वहाँ मुखिया रहा है। वो प्रभुनाथ सिंह के समर्थक हैं, वह सत्यदेव प्रसाद सिंह के समर्थक हैं, वह सामाजिक न्याय के साथ लोगों के बाढ़ पीड़ितों में रहकर मदद कर रहे हैं। उन लोगों को लगा कि हम लोग का जनाधार अब समाप्त हो रहा है BJP का, तो कहीं ना कहीं स्टंट किया जाए तो उन लोगों को सुरक्षित जगह परौली ही लौका, इसलिए वो लोग अजीत कुमार सिंह से अजुरा गए। मैं दावे के साथ कहता हूं और डंका के चोट पर कहता हूं कि अजीत कुमार सिंह जो मुखिया है पप्पू सिंह, वह निर्दोष हैं। उनको साजिश के द्वारा सांसद और देश के द्वारा फंसाया जा रहा है।
लेकिन देवेश कांत जी का कहना है कि अपराधी हैं, अपराधी चरित्र के व्यक्ति हैं, कई अपहरण के भी इन पे मामले दर्ज हैं, आपके जो मुखिया हैं पप्पू जी।
मैं कहना चाहता हूं, जिसको न्यायपालिका क्लीन चिट दे, चिट दे दिया हो, उस पर कमेंट करने का किसी को कोई अधिकार नहीं है। अगर उन पर केस चलता, न्यायपालिका अगर दोषी उनको ठहरा देती तो मैं भी उनको अपराधी मानता, लेकिन जब न्यायालय उनको क्लीन चिट दे दिया कि वो निर्दोष हैं, तो मैं डंका के चोट पर कहता हूं कि पप्पू सिंह उनका परिवार निर्दोष है। साजिश के तहत वो फंसा रहे हैं या साजिश के तरह मीडिया में चर्चा में आने के लिए वो बोल रहे हैं, उन पर तो न्यायालय पर का अवमानना का केस होना चाहिए और राजद परिवार उन पर मानहानि का केस करेगा। और इस सब मुद्दा को लेकर राजद के वरीय नेता जिला समाहर्ता सिवान और जिला अधीक्षक पुलिस अधीक्षक सिवान से शीघ्र ही मिलेगा और टोटल विषय वस्तु को बताएगा कि ये ग्यारह पंचायत में क्यों नहीं घूमे जनार्दन सिंह सिग्रीवाल, केवल परौली पंचायत ही क्यों?
इसका मतलब कि पहले से कुछ प्री प्लानिंग थी।
निश्चित रूप से, निश्चित रूप से भाजपा जान रहा है कि मेरा जनाधार समाप्त हो गया है, उसका झंडा धोने वाला कोई नहीं है, तो चाहा कि वहां हम जाकर जातीय विद्वेष फैला दें और जातीय विद्वेष फैलाकर अपना झंडा बुलंद कर दें।
आरजेडी के जो विधायक हैं गोरिया कोठी के सत्यदेव सिंह, उन पर भी एफआईआर दर्ज करा दिए गए हैं। दूसरी घटना उसी दिन घटी है जो मेनका रमन जी के परिवार के साथ का मामला है।
ये तो निराधार है। सत्यदेव प्रसाद सिंह न अपराधी प्रवृत्ति के व्यक्ति हैं, न ही किसी पर केस कराते हैं। इस क्षेत्र में चौबीसों घंटा रहते हैं, बाढ़ पीड़ितों के साथ रहते हैं और उस रास्ता से जा रहे थे अपने बाढ़ पीड़ित। और स्वाभाविक है, ये दुनिया के लोग जानते हैं कि जब अपने समर्थक पर संकट आएगा तो कोई भी नेता वहां जाएगा। जब वो समझे कि अजीत कुमार सिंह पप्पू सिंह के साथ स्थानीय सांसद और द्वेषकांत सिंह के द्वारा झंझट कर दिया गया है, तो स्वाभाविक है कि अपने समर्थक के यहाँ दुख सुख सुनने के लिए वो गए और वहीं पर भवानी स्थान पे वो अपनी बोल रहे थे और कोई चैनल के लोग उनका इंटरव्यू ले रहे थे। तो स्वाभाविक है हम लोग भी रास्ता धर जाते हैं और कोई विपक्षी दल अगर धरना प्रदर्शन करता है और हम लोग की गाड़ी होती है तो हम लोग अपना गाड़ी साइड कर लेते हैं, जब तक वो पास कर जाता है उसके बाद हम लोग जाते हैं। तो यह तो द्वेषकांत सिंह का, सिग्रीवाल जी का एक साजिश था कि मेनका रमन के परिवार को आगा कर कर एक केस कर दिया जाए और उसको झंझट कर दिया जाए। मैं आपके चैनल के माध्यम से जानना चाहता हूं और आपसे कहना चाहता हूं कि अगर कोई आरोप लगाता है पप्पू सिंह पर तो आप उससे दस्तावेज मांगिए कि तुम अब दस्तावेज जो एफ I R का नकल दो और फाइनल जो चार्ज शीट होता है वो दो कि उसमें दोषी है कि नहीं है। लेकिन जब न्यायपालिका किसी को निर्दोष साबित कर दे, आप कहने वाले कौन होते हैं कि वो दोषी है? ये मानहानि का मुकदमा बनता है और द्वेषकांत सिंह पर और जनार्दन सिंह सिग्रीवाल पर निश्चित रूप से मानहानि का केस होगा।
अच्छा सुरेंद्र जी, आपको क्या लग रहा है कि एक घटना तीन घंटा पहले घट रही है, सिग्रीवाल जी जब जाते हैं और ठीक दो तीन घंटे के बाद फिर पप्पू सिंह के ही साथ, वहाँ भी यही पप्पू सिंह के साथ, और यहाँ भी जो घटना घट रही है वो भी पप्पू सिंह के साथ, तो इसको क्या माना जाए?
माना जाए, देखिए ये तो मैं पहला ही बता रहा हूं कि प्री प्लान है। हरायपुर और भवानी स्थान की दूरी तीन किलोमीटर है। जैसे ही वहां से जनार्दन सिंह सिग्रीवाल जी चले गोपालपुर के तरफ। अब पप्पू सिंह के समर्थक पैदल ही बाढ़ पीड़ितों की सेवा करने के लिए भवानी स्थान पर भी कुछ लोग थे, वहां चले गए। तब तक द्वेषकांत सिंह जी गोपालपुर ना जाकर एक बली टोला है परौली, जहां एक जाति विशेष के लोग रहते हैं, हालांकि उस जाति विशेष में भी पप्पू सिंह का प्रभाव है।
जी जी। जी। जी।
अगर ये कोई कहता है कि उस जाति विशेष में मेरा ही प्रभाव है तो मैं उसका खंडन करता हूं। उस परिवार में भी पप्पू सिंह के साथ लोग हैं, उनके दुख सुख सुनने के लिए जा रहे थे, तब तक यह घटना घट गई। यह एक साजिश है। आप मेडिकल में जाइए बसंतपुर, मीडिया के लोगों को बुलाकर वो चारों आदमी फोटो खिंचवाए। आज भी बुद्धदेव तिवारी दैनिक जागरण के संवाददाता है बसंतपुर में, उनसे आप पूछ लीजिए कि 10 मिनट वो लोग बसंतपुर के हॉस्पिटल में रहे और अपने आप को रेफर करवा लिए सिवान। अगर वो लोग सीरियस होते तब ना रेफर होता, वो सीरियस नहीं थे, लेकिन उसके बाद भी इसको राजनीति का रंग देने के लिए वो सीरियस बनाकर रेफर कर दिए। आज भी प्रभुनाथ सिंह के अनुज बनियापुर के विधायक केदारनाथ सिंह पप्पू सिंह से मुलाकात करने के लिए परौली जा रहे थे, तो हम लोग मदारपुर से नहर धकर जा रहे थे, तो जितने लोग कह रहे हैं कि हमको सीरियस है, वो लोग सब लोग ईमानदारी से मोटरसाइकिल से मदारपुर आ रहे थे। तो ये तो एक राजनीति है। अब मैं आपके चैनल के माध्यम से कहना चाहता हूं कि बाढ़ पीड़ितों के साथ राजनीति नहीं होनी चाहिए, नहीं तो इतिहास माफ नहीं करेगा। राजद परिवार चाहे आप जिसका नाम लें, वो जितना बाढ़ को मदद कर रहा है, भाजपा को किसी दो नेता का नाम अगर बता दीजिएगा कि बाढ़ पीड़ितों की मदद करता है तो सुरेंद्र पांडे राजनीति से संन्यास ले लेगा। लेकिन राजद को आप जानते हैं, सिवान से लेकर और क्षेत्र में जो भी अपने को नेता कह रहा है, उस सब लोग जी जान से बाढ़ पीड़ित के साथ है और बाढ़ पीड़ित के साथ न्याय।
चलिए थोड़ा सा आप राजनीति पे आपसे बात कर लें कि इस विधानसभा क्षेत्र में, गोरियाकोठी विधानसभा क्षेत्र में बहुत लोग अपने आप को आरजेडी के उम्मीदवार मान रहे हैं। कोई कह रहा है कि शहाबुद्दीन ने मुझे भेजा है, तो क्या माना जाए कि इस बार क्या विधायक जी को टिकट मिलेगा या फिर क्या कुछ अब नए चेहरे आएंगे?
देखिए, इस पर तो मैं अभी कोई कमेंट नहीं करूंगा, इसलिए कि एक तरफ बाढ़, दूसरा तरफ कोरोना से पीड़ित है। लेकिन मैं इतना जरूर कहूंगा कि एक तरफ शहाबुद्दीन साहब चौदह साल से जेल में बंद हैं, दूसरी तरफ प्रभुनाथ सिंह तीन साल से हजारीबाग जेल में बंद।
और दूसरे तरफ प्रभुनाथ सिंह।
अगर उनको कोई बदनाम करता है या कहता है कि उनके द्वारा आश्वासन मिला गया है, तो यह हास्पद से सिवा कोई नहीं है। वैसे यह लोकतंत्र है, सभी दल राजद ही नहीं, सब दल में लोग हैं जो कर्ज करता है, उसकी महत्वाकांक्षा होती है कि हम विधायक, एमपी, मुखिया, प्रमुख बने।
तो इसको क्या माना जाए कि नाम को बेचने की ये साजिश की कर रहे हैं लोग? जब वो जेल में है तो बात कैसे होती होगी?
निश्चित रूप ये तो आप ही समझ लीजिए, हम नहीं बोल रहे हैं, ये आप समझिए, ये तो मैटर दूसरा हो जाएगा।
जी।
लेकिन चूंकि बड़े नेता लोग हैं, सब किसी के अपनी रोजी रोटी चले, सब किसी राजनीति चले, सब किसी के प्रति मेरी शुभकामना है। और टिकट जहां तक बात है, ये तो संसदीय बोर्ड फाइनल करेगा कि किसको टिकट मिलेगा।
जी।
यही मेरा कहना है। लेकिन अभी बाढ़ कोरोना है, हम लोग तो भगवान से प्रार्थना करते हैं कि हमारे दोनों ने, नहीं, नहीं तीनों नेता जो लालू यादव, शहाबुद्दीन साहब, प्रभुनाथ सिंह हैं, जो काल कोठरी में बंद हैं, वो लोग जनता के सामने चलाएं। टिकट जिसको देंगे उसके साथ राजद परिवार ईमानदारी के साथ रहेगा और तेजस्वी यादव निश्चित रूप से मुख्यमंत्री बनेंगे।
क्या लग रहा है कि अभी कोरोना जैसी महामारी चल रही है, चुनाव को ऐन वक्त पे कराना चाहिए या कुछ समय इसको आगे लेकर जाना चाहिए, लोगों की ज़िंदगी बचानी चाहिए?
निश्चित रूप से चुनाव नहीं कराना चाहिए।
जी।
लोकतंत्र में जनता मालिक होती है और जनता जब बाढ़ पीड़ित और कोरोना से ग्रस्त है, वो ऐसी परिस्थिति में चुनाव नहीं होना चाहिए। चुनाव के कुछ दिन के लिए टाल देना चाहिए, ऐसा मैं इलेक्शन कमीशन से मांग भी करता हूं। लेकिन जो नीतीश कुमार जी हैं, ये बिहार के मुख्यमंत्री, उनको यह डर सता रहा है चंदन जी कि हमारा जब टर्म पूरा हो जाएगा तो यहाँ राष्ट्रपति शासन लागू हो जाएगा, और जब राष्ट्रपति शासन लागू हो जाएगा तो भाजपा के कठपुतली हो जाएंगे प्रशासन, और भाजपा जो चाहेगा वो कर लेगा।
जी जी जी।
और सच्चाई है कि नीतीश कुमार यह ठीक से जानते हैं कि नरेंद्र मोदी को पटना के गांधी मैदान में जो बैठक हुई थी और उसके बाद इन्होंने जो भोज दिया था और एट ए टाइम इन्होंने कहा कि हम नहीं खिलाएंगे, वह खीस आज भी नरेंद्र मोदी के दिलो दिमाग में है और नीतीश कुमार के दिलो दिमाग में भी है।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
ये चाह जानते हैं कि भाजपा हमको, इसलिए नीतीश कुमार डर रहे हैं कि अगर राष्ट्रपति शासन के तहत चुनाव हो गया तो नीतीश कुमार फिर चला जाएगा नालंदा के हरनौत में और वहां से फिर वापस नहीं आएंगे।
इसीलिए नीतीश जी डर रहे हैं, लेकिन फिर राजद का भी दामन थाम सकते हैं।
राजनीति में कबो कुछ भी संभव है। मैं आपको डंका के चोट पर कहना चाहता हूं कि राजनीति में कबो कुछ भी संभव है। आप तो देख रहे हैं, आप तो मीडिया है, आप तो बहुत प्रारंभ से हम लोग से जुड़े हैं, मैं भी आपसे जुड़ा हुआ हूं
जी जी। अच्छा ये बताइए कि आप प्रभुनाथ जी के प्रवक्ता हैं, प्रभुनाथ जी के परिवार से रणधीर जी कहाँ से चुनाव लड़ेंगे, युवराज युवराज जी कहाँ से चुनाव लड़ेंगे, सुधीर से?
जी। यह सब फैसला प्रभुनाथ सिंह जी के आने के बाद होगा।
जी। क्या प्रभुनाथ जी चुनाव के पहले आ जाएंगे क्या?
यह सब फैसला प्रभुनाथ सिंह, यह तो न्यायालय पर डिपेंड करता है, तो मैं न्यायालय नहीं हूँ, लेकिन हम लोग की शुभकामना है, हम लोग भगवान से प्रार्थना करते हैं कि वो जल्द से जल्द हम लोग के बीच आ जाए।
रणधीर जी तो छपरा से चुनाव तो पिछले बार लड़े हुए थे।
यह तो समय की बात बताए, या तो या तो लोकसभा की चुनाव भी लड़े थे, या रणधीर कुमार सिंह लोकसभा की चुनाव लड़े थे, यह तो समय बताएगा।
जी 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 जी।
इसलिए मैं कहना चाहता हूं चंदन कुमार जी, एक बार आप मीडिया हैं, आप खंगालिएगा, और हम भी कुछ रोज मीडिया का काम किए हैं ना, हम भी एक रोज, एक बार, एक बार, एक ना, एक बार हमारी बात सुनिए जाए, हम भी मीडिया में कुछ दिन काम किए हैं।
क्या होगा इस बार, इस बार इस बार बिहार में क्या होगा? आरजेडी? जी जी जी।
इस देश के और विश्व के लोकप्रिय नेता अटल बिहारी वाजपेयी जी पार्लियामेंट में बोले थे कि गलत समय पर सही डिसीजन।
जी।
तो यह जो समय है यह राजनीति का नहीं है, यह बाढ़ पीड़ित और कोरोना से है।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
कल तक जिस आदमी को आप सुनते होंगे कि अमुक आदमी चुनाव लड़ेगा, वो वह आदमी दुनिया से चला गया। इसलिए मैं पहला कज करता हूं जो समय से पहले अपनी बात को नहीं रखूंगा, सही समय पर सही बात को रखूंगा, चाहे इसका परिणाम जो हो।
आने वाले समय में क्या आरजेडी को कुछ बेनिफिट होगा या फिर नीतीश कुमार की सरकार बनेगी?
निश्चित रूप से राजद की सरकार बनेगी और तेजस्वी यादव इस प्रदेश के मुख्यमंत्री होंगे।
आपने सुना ये सुरेंद्र पांडे थे जो कि प्रभुनाथ सिंह के प्रवक्ता थे प्रवक्ता हैं और जाहिर तौर पे जिस तरह से इन जिस तरह से इनके पास सवाल रखे गए हैं बहुत ही बारीकी के साथ अपना जवाब भी दिया। हालांकि इनसे जब पूछे गए कि आने वाले बिहार के जो विधानसभा चुनाव होंगे उसमें प्रभुनाथ सिंह के जो बेटे हैं रणधीर सिंह या फिर उनके भतीजे हैं युवराज सुधीर सिंह, वो कहाँ से चुनाव लड़ेंगे, तो अभी इन्होंने पत्ता नहीं खोला और मीडिया के सामने इन्होंने कुछ भी नहीं बताया। लेकिन इतना ज़रूर है कि काफ़ी बेबाकी के साथ अपनी बातों को रखे हैं और लकड़ी नबीगंज में जो घटनाएं घटी है उस पर भी आ, इन्होंने तीखी बयानबाजी की है और इन्होंने यह भी कहा है नेताओं से कि इस पर राजनीति से परे होकर के ऊपर उठ करके और बाढ़ पीड़ितों की पहले सेवा की जाए। तो जाहिर तौर पे जो राजनीति है, राजनीति की साजिश की जा रही है, तो कम से कम ये सब काम न हो और इस बाढ़ पीड़ित बाढ़ जो ग्रसित इलाके हैं कम से कम बाढ़ पीड़ितों की इस बार सेवा की जाए ताकि जो बाढ़ पीड़ित है उन तक सहायता पहुँचे और इस दुखद परिस्थिति से वो कम से कम बाहर निकल सके। इसी तरह से राजनीतिक जो चर्चाएं हैं वो जारी रहेगी ATN LIVE पे। आप देखते रहें एटीएन।